स्वागत करते हैं एक बार फिर से अपने चैनल selection coaching में। तो स्टूडेंट हम लोग बात करने वाले हैं इस वीडियो में चैप्टर 10 का अभ्यास प्रश्नावली। इसके पहले हम लोग विगत वर्ष के प्रश्न कंप्लीटली कर चुके हैं, वीडियो जाकर जरूर वॉच करिए और उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप जाकर जरूर वॉच करें। ठीक है, मैं प्लेलिस्ट बना रहा हूं तो प्लेलिस्ट, सारे प्लेलिस्ट को आपको देखना है। अभी चैप्टर 10 पहुंचे, फिर चैप्टर 11, ऐसे हम लोग कंप्लीट करने वाले। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन अभ्यास प्रश्नावली का फर्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए क्या कह रहा है अभ्यास, इस एक परीक्षार्थी को परीक्षा के चार विषयों में, चार विषयों में 48, 44, 56 और 52 अंक प्राप्त किए, उनका औसत। सिंपल सा आप लोग पता है, हम लोग करने का तरीका आप सीख चुके हैं। सभी को जोड़ेंगे और 4 से भाग लगा देंगे। क्यों? क्योंकि चार विषय के बात कर रहे हो तो 4 से ही भाग लगा देंगे। ठीक है, हम लोग तो यही करते चले आ रहे हैं, हम लोग तरीका भी सीख चुके हैं। ठीक है, थोड़ा सा वेट करो बच्चों। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, सभी को जोड़ देंगे। फर्स्ट क्वेश्चन था स्टूडेंट, और पहला क्या दिया है इसमें, पहला 48 अंक पाता है पहले एग्जाम में, दूसरे में 44 पाता है, और तीसरे ये विषय है बच्चों, ये सब्जेक्ट है, तो थर्ड सब्जेक्ट में आपका ये इतना पाता है, फिर 52 पाता है। चार सब्जेक्ट है तो चार से भाग, यही तो हम लोग करते चले आ रहे हैं। जोड़ो फास्ट, आठ चार बारह, बारह छः अठारह, ठीक है, आठ चार बारह छः अठारह, दो बीस, कैरी दो, चार आठ आठ कितना हो जाएगा, आठ पाँच तेरह, तेरह में पाँच जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, तेरह पाँच सत्रह, और सत्रह में कितना जोड़ देना है, सत्रह में हम लोग कितना किए थे, सत्रह दो उन्नीस हो जाएगा, तो बटे में चार। ठीक है, तो अब इससे आप भाग लगाएंगे तो चार पंचे बीस, एक मिनट रुक जाओ, चार चार बारह, बारह छः अठारह, अठारह दो बीस की कैरी दो, चार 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 आठ, आठ पाँच तेरह, और तेरह में पाँच जोड़ेंगे अठारह, अठारह दो कितना हो जाएगा बच्चों, बीस हो जाएगा। तो यहाँ आप काटेंगे तो आ जाएगा पचास, तो इसका एवरेज कितना आ गया, फिफ्टी एवरेज आ गया। वहीं हम लोग सेकंड क्वेश्चन की बात करें स्टूडेंट, तो सिंपली इसको भी हम लोग कर लेंगे। देखिए क्या कह रहा है, दस के नीचे, दस से नीचे, दस से नीचे का मतलब दस से कम, ठीक है, दस से नीचे की सम संख्याओं का औसत, दस से नीचे का मतलब सम संख्या कहाँ तक लेंगे, आठ तक लेंगे, दो चार छः आठ, तो दस से नीचे ये हो गया। और औसत अब बताइए अंतर समान है तो आपको पता है कि पहली संख्या और अंतिम संख्या, पहली और अंतिम बटे दो कर देने से औसत निकल आता है। जब अंतर समान होगा, दो दो बढ़ रहा है तो अंतर समान है, तो यहाँ हो जाएगा बच्चों दस बटे में दो, भाग लगा देंगे तो आ जाएगा पाँच, तो इसका एवरेज आ गया फाइव। क्वेश्चन नंबर थर्ड कर लेते हैं हम लोग।
कह रहा है कि छह संख्याओं का औसत तीस है और प्रथम चार संख्याओं का औसत पच्चीस है और अंतिम तीन संख्याओं का औसत पैंतीस है, तो चौथी संख्या। जब ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो प्यारे बच्चों आपको करना क्या तरीका, आपको वही तरीका लगाना है। पहले छह संख्याओं का योग निकालो, तो योग क्या हो जाएगा, तो योग हो जाएगा बच्चों छः गुणे में तीस, तो आ जाएगा आपका एक सौ अस्सी, ठीक है। अब नीचे इन्हीं छह संख्याओं में से कुछ कर रहा है, छह संख्याओं में से चार संख्या पहले ले रहा है, मतलब स्टार्टिंग से छह संख्या ले लिया, सॉरी स्टार्टिंग से चार संख्या, चूंकि छह संख्या टोटल है, स्टार्टिंग से चार संख्या ले लिया और अंतिम से तीन संख्या ले लिया, तो किस संख्या को दो बार शामिल किया होगा आप बताइए। स्टार्टिंग से चार और अंतिम से तीन, तो एक संख्या को शामिल किया होगा दो बार, और वो कौन सी संख्या होगी, चौथी संख्या। तो देख लीजिए, तो हम क्या निकालेंगे, इसको तीन चार संख्याओं का योग निकाल लेंगे, तो चार गुणे में बच्चों पच्चीस कितना हो जाएगा सौ, पच्चीस सौ को सौ। फिर अंतिम तीन संख्या, तो योग निकाल लेंगे इसका भी, तो तीन गुणे औसत, औसत कितना है प्यारे बच्चों, कह रहा है औसत पैंतीस है, तो गुणा कर लीजिए, पैंतीस ही एक सौ पाँच हो जाएगा, एक सौ पाँच। अब हमें बच्चों निकालने की बात करेगा कि चौथी संख्या क्या है, तो चौथी संख्या निकालने के लिए क्या करिए, इन दोनों को जोड़िए और ये वाली घटा दीजिए। तो क्या करेंगे बच्चों, इन दोनों को जोड़ेंगे मतलब सौ प्लस में क्या जोड़ देंगे बच्चों एक सौ पाँच, और इसमें घटा देंगे बच्चों एक सौ अस्सी, तो इसको जोड़ेंगे तो पाँच हो जाएगा और दो सौ पाँच हो जाएगा माइनस एक सौ अस्सी। यहाँ प्यारे बच्चों माइनस करेंगे तो पाँच आ जाएगा और यहाँ आ जाएगा दो, तो पच्चीस इसका राइट आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, चौथी संख्या क्या हो जाएगी twenty five, option first. Question number करते हैं बच्चों फोर, क्वेश्चन नंबर फोर। तो प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कह रहा है, प्रथम पांच सम संख्याओं का औसत, सम संख्या पाँच, तो पहली संख्या ए, ए, कितना हो जाएगी, सम संख्या दो हो जाएगी और अंतिम संख्या कितनी हो जाएगी दस बटे क्या करते हैं ना दो, तो हो जाएगा बच्चों बारह बटे में दो बराबर में छः। क्या बच्चों दो लिखेंगे, चार लिखेंगे, छः लिखेंगे, दो चार छः आठ और दस, यही तो पांच संख्या होगी प्रथम। तो पहली अंतिम संख्या प्रथम संख्या जोड़ दीजिए, दो से भाग लगा दीजिए। यही तरीका सिखा रहे हैं आपको औसत निकालने का। कब ये लगेगा तरीका, जब अंतर समान होगा, जब दो दो बढ़ रहा है तो अंतर समान है, विषम बोलता तब भी अंतर समान है, प्राकृतिक संख्या बोलता तब भी अंतर समान है। तो आप समझ पा रहे हैं। अगले क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा दो तीन छः का औसत प्राप्त करने के लिए औसत में कितने से भाग दें? यार ये सिंपल सी बात है, औसत निकालने के लिए भाग कितने से, कितने से देते हैं, जितनी संख्याएं होती हैं। कहेंगे सर तीन संख्याएं हैं तो तीन से भाग लगाएंगे, तो हमारा किससे भाग लगाएंगे औसत निकालने, तीन से। हमारा आंसर क्या हो जाएगा तीन, इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा थ्री। चलिए ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सिक्स। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं।
तो प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या करना है, सभी को जोड़ लेना है, सिंपल सा है, ठीक है। क्या दे रहा है, दशमलव में दे रहा है बारह दशमलव पाँच प्लस ग्यारह दशमलव सात पाँच प्लस नौ दशमलव जीरो प्लस में हो जाएगा आठ दशमलव पाँच और प्लस सात। कितनी संख्या होंगे टोटल, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच से आप भाग लगा देंगे तो इसका राइट आंसर निकल आएगा। पहले तो जोड़िए बच्चों, ठीक है, तो जोड़ने ऐसा जोड़ लीजिए, अगर कुछ बच्चे नहीं जोड़ पाते तो ऐसा जोड़ लीजिए इसको, ग्यारह दशमलव सात पाँच और यहाँ हो जाएगा नौ दशमलव पाँच, यहाँ हो जाएगा आठ दशमलव पाँच और यहाँ हो जाएगा सात दशमलव जीरो कर लीजिए, सात ही है तो सात दशमलव जीरो कर सकते हैं। अब इसको जोड़ेंगे तो यहाँ पाँच आ जाएगा, सात पाँच बारह है ना, बारह पाँच सत्रह, सात पाँच बारह, बारह दस जोड़ लीजिए, बारह दस कितना हो जाएगा, बारह दस बाईस हो जाएगा, बाईस की दो और हो जाएगा दो एक तीन, नौ तीन बारह, बारह में आठ जोड़ेंगे बीस, बीस सात सत्ताईस, सत्ताईस में दो जोड़ देंगे उनतीस और दो और एक तीन, इतना आ जाएगा। और कितने अंक पे दशमलव बच्चों, दो अंक पे दशमलव लग जाएगा, ठीक है, दो अंक पे दशमलव लग जाएगा, मैक्सिमम दो अंकों पे तो दो अंक पे दशमलव लग जाएगा। तो यहाँ देखिए क्या हो जाएगा, उनतालीस दशमलव दो पाँच। अब पाँच का भाग लगा दीजिए बच्चों, पाँच सते पैंतीस, दो बचा, पाँच सौ को बीस और पाँच पचम पच्चीस, तो सात दशमलव चार पाँच हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है। एक मिनट बच्चों, क्या मिस्टेक हुआ है क्या, एक बार देख लेते हैं इसको, शायद कहीं हम जोड़ने में गलती कर रहे हैं। देखिए एक बार कर लेते हैं, बारह दशमलव पाँच आ गया, ग्यारह दशमलव, ग्यारह दशमलव, बारह दशमलव लगा है कि नहीं लगा है, बारह दशमलव लगा हुआ है, ठीक है। तो ग्यारह पाँच दशमलव, ठीक ठीक, बारह दशमलव पाँच है, ग्यारह दशमलव सात पाँच है, फिर नौ दशमलव पाँच है, फिर आठ दशमलव पाँच है, फिर सात है। तो इसको एक बार फिर से देख लेते हैं, यहाँ आ जाएगा पाँच, अगर दो अंक पे दशमलव बराबर कर लेते हैं तो यहाँ हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा, तो पाँच आ जाएगा। और यहाँ जोड़ेंगे तो बच्चों दस, सात पाँच बारह, पाँच बारह पाँच सत्रह, सत्रह में पाँच जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, बाईस की दो हो जाएगा, और दो एक तीन, नौ तीन बारह, बारह में आठ जोड़ेंगे बीस हो जाएगा, और <clears throat> हाँ बारह आठ बीस हो जाएगा, बीस सात सत्ताईस, और सत्ताईस में कितना जोड़ देंगे बच्चों, नौ तीन बारह आठ सत्ताईस दो उनतीस, हाँ यहाँ गलती हो रही है बच्चों, यहाँ चार होगा, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा बच्चों चार। अब आ जाएगा इसका आंसर, तो पाँच से काटेंगे इसको तो क्या बार जाएगा, पाँच से काटेंगे तो पाँच, पाँच से काटेंगे तो पाँच नौ पैंतालीस, ठीक है, तो पाँच नौ पैंतालीस बचेगा चार बच्चों, तो पाँच आठ चालीस और पाँच पचम पच्चीस, तो नौ दशमलव आठ पाँच, तो ऑप्शन फर्स्ट हो जाएगा। गलती करेंगे तो थोड़ा प्रॉब्लम हो सकती है बच्चों, ठीक है। तो चलिए ठीक है, और गलतियाँ ये सब बहुत नॉर्मल चीज़ें हैं। आप तो चलिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर सेवन हम लोग करते हैं और क्वेश्चन नंबर सिक्स हो चुका है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं। तो सेवन में क्या कह रहा है बच्चों, ध्यान से समझिएगा। कह रहा है चार संख्याओं में तीन संख्या का औसत पंद्रह है। आपके पास चार संख्या ले लीजिए, प्रथम तीन संख्या ले लीजिए, उनका औसत पंद्रह है और अंतिम तीन संख्या का औसत कितना दिया है, सोलह है। तो कह रहे हैं यदि अंतिम संख्या उन्नीस हो तो प्रथम संख्या। देखिए मैं ऐसा लगाऊंगा इसको, आप पहले आपको कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। मान लीजिए चार संख्या मान लीजिए बच्चों, ए बी सी डी चार संख्या है। प्रथम का मतलब स्टार्टिंग से एक ए बी सी यहां तक प्रथम हो जाएगा और अंतिम से मतलब यहां से यहां तक का अंतिम हो जाएगा। स्टार्टिंग से मतलब प्रथम तीन संख्या और अंतिम तीन संख्या। तो प्रथम तीन संख्या का हम लोग क्या निकालेंगे बच्चों, योग निकाल लेंगे। ए बी सी तीन संख्या है योग, और योग बराबर क्या होता है, संख्या, कितनी संख्या, तीन, औसत कितना, पंद्रह। तो पंद्रह से गुणा कर लेंगे बच्चों पैंतालीस आ जाएगा। फिर कह रहा अंतिम तीन संख्या, तो बी सी प्लस डी, औसत कितना है, सोलह है। तो यहां मान लीजिए इसको गुणा कर लीजिए तो सोलह तीन अड़तालीस हो जाएगा। और बच्चों अंतिम संख्या दे रहा, अंतिम संख्या का मतलब यहाँ अंतिम संख्या क्या माने, डी, तो डी बराबर क्या है, सोलह, यहाँ सॉरी उन्नीस दिया है अंतिम संख्या, ठीक है उन्नीस ही दिया है तो उन्नीस रख देंगे। अब देखिए बच्चों सवाल कैसे करना है बच्चों, इसको इसमें माइनस कर दीजिए, क्योंकि बड़ी अड़तालीस है, अड़तालीस में पैंतालीस माइनस करेंगे तो देखेंगे ये बी से बी घट जाएगा जीरो हो जाएगा, सी से सी कट जाएगा, बट यहाँ क्या आ जाएगा डी माइनस ए, क्योंकि इससे ये घटा रहे हैं, अगर डी से इसको ए घटा रहे हैं तो डी माइनस ए हो जाएगा बच्चों, और यहाँ अड़तालीस माइनस पैंतालीस हो जाएगा, जब घट जाएगा तो बच्चों आ जाएगा तीन। इसका मतलब डी माइनस ए का मान आ गया बच्चों तीन। अब बच्चे ध्यान दीजिए, डी क्या है, उन्नीस है, तो उन्नीस यहां रख दीजिए। जब बच्चे यहां उन्नीस रख देंगे और माइनस में कितना है, ए है, बराबर में तीन है। जब माइनस ए को अपने स्थान पर रहने दो, अब ये कांस्टेंट, ये भी कांस्टेंट, ये वाला जो है कांस्टेंट है, ये इसकी कास्ट वाला हो गया, क्योंकि कांस्टेंट कांस्टेंट एक जैसे बिरादरी का हो गए, तो कहेगा ये जो है तीन ना, अब इसको अपने पास बुलाएगा। जब ये अपने पास बुलाएगा तो ये प्लस है ना, उन्नीस क्या है बच्चों, प्लस है, इधर आएगा तो माइनस। तो देखिए तीन माइनस कितना हो गया, उन्नीस। अब बताइए क्या, उन्नीस में तीन घटाएंगे तो कितना आएगा बच्चों, उन्नीस में तीन घटाएंगे सोलह। और प्यारे बच्चों ध्यान देना है, जो माइनस में बड़ा वही चिन्ह लगेगा, माइनस वाला चिन्ह बड़ा है, कहेंगे सर माइनस वाला कितना है, कहेंगे माइनस वाला उन्नीस है और प्लस वाला तीन है, तो माइनस वाला बड़ा इसलिए माइनस इधर लग जाएगा, और इधर माइनस में ए है बच्चों, ए से ए कट जाएगा तो ए बराबर आ जाएगा बच्चों सोलह। और आपसे यही संख्या पूछा है, क्या पूछा है, प्रथम संख्या। तो प्रथम क्या है, प्रथम मतलब स्टार्टिंग क्या है, ए है, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा बच्चों, सोलह। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं स्टूडेंट, पर ध्यान दीजिएगा आप लोग। ठीक है, चलिए इसको आप समझ लिए तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, नोट कर लीजिएगा।
अगर आपकी कोई क्वेश्चन है बच्चों कमेंट कर दिया करो, ठीक है। हाँ चलिए अगला बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट। क्या कह रहा है, औसत निकालना है। क्या दिया है बच्चों, दिया है three five seven nine, add कर दीजिए चार संख्या तो चार से भाग लगा दीजिए बच्चों, तो जोड़िए पाँच तीन आठ, आठ सात पंद्रह, पंद्रह में नौ जोड़ दीजिए बच्चों, आठ पाँच तीन आठ सात पंद्रह, पंद्रह में से नौ जोड़ेंगे तो चौबीस हो जाएगा, और चौबीस बटे छः चार बच्चों, और चार से जब भाग लगाएंगे तो चार छंग चौबीस, तो चार आप छः अंक इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका एवरेज क्या हो जाएगा बच्चों, छः ऑप्शन थर्ड। ये क्वेश्चन नंबर एट था। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, ठीक है, नाइन को भी समझ लेते हैं इसी में। कह रहा पचास संख्याओं का औसत अड़तीस है, उनमें से दो संख्या पैंतालीस और पचपन छोड़ दिया जाए तो शेष संख्याओं का औसत क्या होगा। बहुत ही सिंपल सी बात किया बच्चों, बहुत ही सिंपल सी बात की। अगर हम इसको लगाना चाहें तो दो, दो, दो तरीके से लगा सकते हैं। फर्स्ट मेथड क्या है बच्चों, पहले पांच संख्याओं का बच्चों योग निकालिए। क्या निकालिए, योग। अब योग निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, अड़तीस गुणे पचास बच्चों, अब इसका गुणा कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, पाँच आठ चालीस हो जाएगा बच्चों, और पाँच आठ चालीस, पाँच का गुणा तीन में करेंगे तो पाँच दिए पंद्रह, चार उन्नीस हो जाएगा और जीरो, उन्नीस हो गया। अब कह रहे बच्चों दो संख्या छोड़ दे रहा है, दो संख्या छोड़ने का मतलब कितनी संख्या की बात करेगा, दो संख्या छोड़ने के बाद कितनी संख्या हो जाएगी, कहेंगे सर अड़तालीस संख्या हो जाएगी। और वो संख्या छोड़ने का मतलब क्या बच्चों, इस उन्नीस सौ में वो संख्या घटा देंगे, उन्नीस सौ में वो दो दोनों संख्या घटा देंगे, क्योंकि वो टोटल पचास संख्या है। अब योग पचास संख्या को जोड़ा गया तो उन्नीस सौ आया। अब दो संख्या हटा रहा है, वो संख्या बता रहा है कौन कौन सा, पैंतालीस और पचपन, इनको हम हटा देते हैं, ठीक है, इनको हम क्या कर देते हैं, हटा देते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको हटाकर क्या फर्क पड़ने वाला है। हटा दीजिए तो ये हो जाएगा बच्चों पाँच पाँच नौ, और यहाँ हो जाएगा सौ, सौ माइनस कर देंगे और यहाँ हो जाएगा बच्चों उन्नीस सौ और हो जाएगा बच्चों अठारह सौ, और अठारह सौ हमारा क्या आ गया, योग आ गया। कितनी संख्याओं का बच्चों, अड़तालीस संख्याओं का। अब क्या निकालना है, शेष संख्या। शेष संख्या मतलब अड़तालीस शेष हो गई, क्योंकि दो निकाल देगी, पहले पचास थी, दो निकाल देगी तो शेष अड़तालीस बचेगा। अब इसी अड़तालीस से भाग लगा देंगे बच्चों तो हमारा एवरेज आ जाएगा, औसत आ जाएगा। चलिए अब औसत निकाल लेंगे, आप इसको डिवाइड कर दीजिए तो छः त्रिक अठारह, छः अट्ठे अड़तालीस, तो यहाँ हो जाएगा तीन सौ बटे बच्चों आठ, आठ से भाग देंगे, दशमलव में सात जाएगा, वैसे डायरेक्टली आ जाए, एग्जैक्ट आ सकता है, हाँ दशमलव में जाएगा। तो आठ तिरिक चौबीस, आठ चौक बत्तीस, आठ तिरिक चौबीस, छः बचेगा बच्चों, आठ सते छप्पन, ठीक है, आठ सते छप्पन, चार बचेगा बच्चों, दशमलव लगाएंगे चालीस हो जाएगा, तो दशमलव के बाद आठ पंच चालीस, तो सैंतीस दशमलव पाँच इसका राइट आंसर हो जाएगा प्यारे बच्चों। कितना हो जाएगा, सैंतीस दशमलव पाँच। तो जल्दी से नोट डाउन करिए।
तो उम्मीद है बच्चों आप लोग नोट कर लिए होंगे और समझ में भी आया होगा। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसका देखते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा बच्चों, क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 10। इसमें आपको औसत निकालना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। एक का स्क्वायर बोला है, कॉमा लगाया है, दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ बच्चों चार का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर, छः का स्क्वायर और सात का स्क्वायर। अगर बच्चों इसका वर्ग कर दे तो यहाँ आ जाएगा बच्चों एक, चार, नौ और सोलह, पच्चीस, छत्तीस और कितना हो जाएगा बच्चों, छत्तीस के बाद यहाँ हो जाएगा उनचास, ठीक है। अब देखिए अगर अंतर समान होगा तो हमारे लिए क्वेश्चन आसान है, बट अंतर समान नहीं है। देखो बच्चों यहाँ तीन जोड़ा, फिर यहाँ कितना जोड़ा, यहाँ बच्चों पांच जोड़ा, यहाँ बच्चों सात जोड़ा, तो यहाँ अंतर समान नहीं है। देखिए अगर तीन है तो यहाँ भी तीन आता तो हमारे लिए आसान हो जाता, प्रथ-, अंतिम और प्रथम जोड़ ले तो दो से भाग लगा देते। बट आपके लिए अब ये चैलेंजिंग इसलिए हो गया, दूसरे तरीके से इसको किया जा सकता है बच्चों। क्या, क्या तरीका है वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। अगर अब बच्चों इसको बेसिक तरीका वही है कि सब कुछ जोड़ लो, एक यहाँ चार हो जाएगा, तीन का वर्ग नौ हो जाएगा, चार का वर्ग सोलह हो जाएगा, हो जाएगा ये पच्चीस प्यारे बच्चों, और ये हो जाएगा छत्तीस हो जाएगा, और ये हो जाएगा उनचास। कितनी संख्या है, सात संख्या, तो सात से भाग लगा दीजिए। ये एक मेथड है। आप इसको जोड़ लीजिए तो क्या हो जाएगा, चार एक पाँच, पाँच चार नौ, है ना, चार एक पाँच, ठीक है, चार एक पाँच, नौ पाँच चौदह, चौदह छः कितना हो जाएगा बच्चों, चौदह में छः जोड़ेंगे बीस, बीस पाँच पच्चीस, पच्चीस में छः जोड़ देंगे इकतीस, इकतीस में नौ जोड़ देंगे चालीस, चालीस की जीरो, कैरी कितना हो जाएगा, चार ही हो जाएगा। अब इसको जोड़ते हैं तो यहाँ हो जाएगा एक दो एक तीन और तीन तीन छः, छः चार दस, दस तीन तेरह बटे में सात, ठीक है। तो एक बार मैं फिर से देख लेता हूँ, यही मिस्टेक हो भी सकता है। एक का वर्ग एक आएगा, दो का वर्ग दो आएगा, तीन का वर्ग दो का वर्ग चार आएगा, ठीक है, दो का वर्ग चार आ जाएगा, तीन का वर्ग नौ आ जाएगा, चार का वर्ग सोलह हो जाएगा, पाँच का वर्ग पच्चीस होगा, छः का उनचास, ठीक है। तो चार एक पाँच बच्चों, पाँच चार कितना हो जाएगा पाँच, और पाँच पाँच जोड़ देंगे नौ पाँच कितना हो जाएगा चौदह हो जाएगा, चौदह में छः जोड़ देंगे बीस हो जाएगा, बीस में पाँच जोड़ देंगे पच्चीस, पच्चीस में छः जोड़ेंगे इकतीस हो जाएगा, इकतीस में नौ जोड़ेंगे चालीस हो जाएगा, कैरी छः यहाँ बच्चों चार होगा, ठीक है, क्योंकि कैरी चार था, हम लोग तीन जोड़े थे, तब यहाँ जोड़ दिए, इसका योग आ गया तो सात से काट देंगे, सात दूनी चौदह, मतलब बीस इसका एवरेज आ गया बच्चों, बीस इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन दूसरा, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं बच्चों। चलिए एक तरीका और है बच्चों, मैं उसको भी बता देता हूँ, अगर आप इसको सीख जाएं तो। आप फार्मूला अगर याद है बच्चों की संख्या के वर्गों का योग का फार्मूला अगर आप पढ़े हो, उसमें हम पढ़ाए थे n n plus one two n plus one by six, तो ये फार्मूले से भी इस क्वेश्चन को किया जा सकता है। समझ लीजिए क्या होता है, योग का फार्मूला क्या होता है वर्गों का, तो n n plus one two n plus one by six. और बच्चों हमें ये योग में निकाल कर औसत निकालना है, जब औसत निकालना है बच्चों तो क्या करते हैं हम लोग, सिंपल सा यन एन प्लस वन और two n plus one by six, तो हमारा योग हो गया, पदों का योग हो गया बच्चों। और पदों की संख्या, संख्या क्या है हमारा यन है, इसलिए हम यहाँ यन से भाग भी देते हैं तो यन से यन ये कट जाता है। तो हम यहाँ क्या लगा देंगे फार्मूला औसत का, यन प्लस वन और two n plus one by six. अब कहेंगे सर यन का मान क्या होगा बच्चों, यन का मान देखिए सात है, टोटल कितनी संख्या है, तो कहेंगे सर सात है, तो यन का मान हम रख देंगे सात, तो रख दीजिए सात प्लस एक इंटू रख देंगे सात, दो गुणे में सात प्लस में वन बाई सिक्स, तो हो जाएगा बच्चों सात एक आठ और सात दो नीचे उदय एक पंद्रह बटे में छः, ठीक है। तो तीन से काट देंगे, तीन दूना छः, तीन पच्चीस पंद्रह, दो से काट देंगे दो चौको आठ, तो चार पाँच यहाँ बचा बच्चों, चार यहाँ, तो पाँच चौको बीस। तो ये भी एक तरीका है, आप कर सकते हैं। प्रॉब्लम है बच्चों यही वाला कर लीजिए, ज़्यादा बेटर है, ठीक है। चलिए अगले वाले में बढ़ते हैं क्वेश्चन, ठीक है। फार्मूला अगर भूल सकते हैं तो आप बेसिक जरूर लगाइएगा बच्चों, ज़्यादा बड़ा नहीं आएगा। आप वर्क करके सभी को जोड़ लीजिए, जितनी संख्या है उससे भाग लगा दीजिए, फर्स्ट मेथड आपको सिखाया गया। चलिए बात करते हैं, क्वेश्चन टेन हो चुका है, इलेवन बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन बच्चों, ठीक है। बढ़ते हैं इलेवन पे। तो चलिए बच्चों इलेवन नंबर देखते हैं, क्या कह रहा है, चार क्रमागत सम संख्याओं का औसत दिया है सत्ताईस, इसमें सबसे बड़ी संख्या। अभी थोड़ा चैलेंजिंग हो जाता है बच्चों पे, बहुत आसान है, इसको मैं ट्रिक से भी देखूंगा और आसान तरीके से आप समझ सकते हैं। देखिए बेसिक बच्चे, अगर चार सम संख्या मानना है, चार क्रमागत क्रमागत सम संख्या, पहले तो इसको माना जाता है कैसे, पहली संख्या x, दूसरी संख्या x प्लस टू, तीसरी संख्या बच्चों x प्लस फोर, चौथी संख्या क्या मान लेंगे x प्लस सिक्स। अगर पांचवी निकालने तो बच्चों क्या हो जाएगा x प्लस एट, बट हमें पांच संख्या नहीं चाहिए बच्चों में, चार संख्या चाहिए तो चार हो गया। अब आपको पता है कि योग बराबर क्या होता है, योग बराबर आप जानते हैं संख्या गुणे में बच्चों औसत, आप लोग यही पढ़े हैं, ठीक है। तो योग कैसे निकलेगा, इन सभी को जोड़ दीजिए, तो x प्लस में एक्स प्लस टू प्लस में एक्स प्लस फोर प्लस में एक्स प्लस सिक्स बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, संख्या कितनी संख्या है, चार संख्या। औसत कितना है प्यारे बच्चों, औसत दिया सत्ताईस, तो सत्ताईस, तो सत्ताईस चौको चौरासी होगा क्या, सात चौक अट्ठाईस, चार दूनी नहीं, चार सत्ते अट्ठाईस की आठ और चार दूनी आठ दो दस, एक सौ आठ होगा, सॉरी सत्ताईस चौको एक सौ आठ। तो यहाँ देखिए बच्चों यक्स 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 चार बार आया तो चार यक्स हो गया। संख्या को जोड़ लीजिए तो छः है बच्चों, छः चार दस, दस दो बारह, तो बारह हो गया। अब बारह कहाँ आएगा बच्चों, इसके पास आएगा। और चार एक्स बराबर आप लेंगे प्यारे बच्चों तो एक सौ आठ माइनस बारह हो जाएगा, माइनस कर दे तो यहाँ छः आ जाएगा प्यारे बच्चों, और यहाँ आ जाएगा आपका नौ, ठीक है, तो आ जाएगा यहाँ चार एक्स बराबर, चार से काटेंगे बच्चों तो या ऐसा कर सकते, ठीक है, तो यहाँ छियानवे आया है, चार एक्स बराबर, एक्स बराबर लेंगे तो छियानवे बटे कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, चार, चार दूनी आठ, चार चौक सोलह, तो एक्स का मान आ गया बच्चों चौबीस। अब हमसे जो निकालने की बात करेगा हम वो निकाल लेंगे। तो कह रहा है इनमें सबसे बड़ी संख्या, अब बड़ी संख्या क्या है प्यारे बच्चों, यही तो है बड़ी संख्या। अब सबसे बड़ा कौन है इसमें, सबसे छोटा एक्स है और सबसे बड़ा एक्स प्लस सिक्स है, तो रख दीजिए एक्स का मान चौबीस है तो चौबीस प्लस में सिक्स जोड़ दीजिए, चौबीस प्लस सिक्स कितना आ जाएगा बच्चों, तीस। आपकी सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी तीस। ये था बच्चों बेसिक तरीका, एकदम लॉजिकली तरीका, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। आगे बढ़ करते हैं इसी को हम लोग ट्रिक से भी देखते हैं, जल्दी से नोट कर लीजिएगा और ट्रिक बहुत बेहतरीन बच्चों। चलिए आप वीडियो को रोक कर देख लीजिएगा बच्चों इसको, या स्क्रीनशॉट ले लेंगे और इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए बात करते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए बच्चों चार संख्या हैं, एक दो तीन चार, चार संख्या है। अगर बच्चों चार संख्या है, हमेशा जो बच्चों औसत होता है, समझ लीजिए औसत क्या होता है, औसत बीच की संख्या होती है। क्या बच्चों, बीच की संख्या होती है, बीच की संख्या होती है। क्या होती है बच्चों, बीच की संख्या होती है। औसत हमेशा बीच की संख्या होती है। अब बताइए इन तीन, इन सभी का बीच क्या होगा, तो कहेंगे सर यहां आएगा बीच, ये बीच होगा, एकदम मिड यही होगा पॉइंट। तो सबसे बीच क्या होगा, यहां वाला पॉइंट होगा। बच्चों औसत क्या दिया है, सत्ताईस, तो यहां सत्ताईस हो जाएगा, जो हमारा औसत है ये बीच हो गया। और बच्चे यहां ये सम नहीं है, क्या है, सम नहीं है। क्यों? क्योंकि ये विषम है और आपसे बोला है चार सम संख्या, तो बताइए सत्ताईस के तो सम नहीं है तो ये विषम है, लेकिन इसके पहले वाला तो सम होगा, तो यहाँ बीच ये जो पॉइंट है ये क्या होगा, सत्ताईस के पहले क्या आता है, कहेंगे सर छब्बीस आता है।
और इसके पहले क्या आएगा, 24 आ जाएगा, और इसके बाद क्या आएगा, 26 के बाद 28 आ जाएगा, और फिर क्या आ जाएगा बच्चों, 30 आ गया। देखो संख्या पता चल गई ना, हमें इससे तो काम नहीं है 27 है, चूंकि 27 सम संख्या है ही नहीं। अब बताइए हम सबसे बड़ी संख्या क्या हो गई, 24 आ गया, 26 आ गया बच्चों, 28 आ गया और 30 आ गया। अभी हम लोग इसमें भी निकाले थे तो आपका आंसर क्या हो गया, सबसे बड़ी संख्या पूछा है। तो ये है जादू बच्चों, अगर आप सीख गए हैं तो बहुत पसंद आएगा आपको, सॉरी अच्छा लगेगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12 क्या है रहा है, तीन के प्रथम पांच गुणजों का औसत, तीन के प्रथम पांच गुणज निकालने हैं। अब तीन के प्रथम पांच गुणजों का औसत क्या होगा, तीन के प्रथम पांच। अब बताइए तीन के गुणज निकालना, तीन लिखिए, दूसरा क्या होगा बच्चों, तीन का पहाड़ा पढ़िए, छह होगा, तीन त्रिका नौ होगा, तीन चौको बारह होगा, तीन पचे पंद्रह होगा। यही तो होगा प्यारे बच्चों। अगर आपसे कह रहा तीन का गुणज, तीन थ्री का मल्टीप्लाई, तो तीन का पहाड़ा पढ़िए, और कितनी संख्या लेना है, पांच, चूंकि यहाँ बोला है पांच गुणज का योग औसत वाली। तो बताइए अगर देखिए अंतर समान है क्या बच्चों, तीन जोड़ा, तीन जोड़ा, अगर सब में तीन तीन जोड़ा है, इसमें भी तीन जोड़ा है, इसमें भी तीन जोड़ा है, अगर बच्चों अंतर समान होता है तो हम आपको बताए हैं पहली संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे दो लगा दीजिए, आंसर आ जाएगा आपका कितना आ गया बच्चों, पंद्रह तीन अठारह बटे दो, और अठारह में दो का भाग देंगे नौ, तो आपका औसत कितना आ गया प्यारे बच्चों, अट्ठारह, नौ, सॉरी नौ। क्वेश्चन नंबर बारह, ये क्वेश्चन नंबर बारह था। क्वेश्चन नंबर था तेरह कर लेते हैं हम लोग। तेरह में क्या कह रहा है, कह रहा है ग्यारह तेईस तथा यक्स का औसत चालीस है। तो बच्चों यक्स का औसत, औसत मतलब योग निकाल लीजिए तुरंत, ग्यारह प्लस तेईस, ये तीन संख्याओं का योग क्या होगा, योग क्या होता है बच्चों, संख्याएं कितनी प्यारे बच्चों, तीन, और औसत कितना, गुणा कर दीजिए, तीन गुणे औसत, और औसत कितना है प्यारे बच्चों, तो औसत है चालीस, तो चालीस यहाँ गुणा कर दीजिए, एक सौ बीस हो गया प्यारे बच्चों, और यहाँ जोड़ दीजिए तो चार हो जाएगा प्यारे बच्चों, और यहाँ हो जाएगा तीन, और प्लस में एक्स। अब चौंतीस इधर आएगा, घट जाएगा क्या बच्चों, घटा दीजिए इधर आप भेज कर, ठीक है, इधर भेज दीजिए, एक सौ बीस माइनस क्या हो जाएगा बच्चों, चौंतीस, थर्टी फोर, माइनस करेंगे प्यारे बच्चों छः आ जाएगा, और ग्यारह ग्यारह में तीन आठ आ जाएगा, तो यक्स का मान क्या आ जाएगा, एट्टी सिक्स आ गया क्या, तो आपका एट्टी सिक्स ऑप्शन थर्ड। क्वेश्चन बात करते हैं क्वेश्चन फोर्टीन, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो बात करते हैं प्यारे बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। चलिए देखते हैं फोर्टीन में क्या कह रहा है। कह रहा है आठ व्यक्तियों की एक सीमित में पैंतीस वर्ष और पैंतालीस वर्ष के दो सदस्यों के स्थान पर दो स्त्रियां को लेने, लिए जाने से, लिए जाने से सीमित के सदस्यों की आयु में दो वर्ष की वृद्धि हो जाती है। इन दो स्त्रियों की औसत आयु होगी।
देखिए क्या कह रहा है, कितना अच्छा क्वेश्चन है बच्चों। हाँ, ये सबके बस थोड़ा समझ में प्रॉब्लम हो सकती है, बट एक कंसेप्ट बैठाइए आप, <clears throat> एक कंसेप्ट बैठाइए। अगर ये कंसेप्ट बैठ गया तो ये क्वेश्चन आपके लिए यूँ आसान सा हो जाएगा। कैसे आसान सा हो जाएगा? पहले समझना है, ध्यान से समझना है। पहले कह क्या रहा है, कह रहा आठ व्यक्तियों की सीमित थी। कितने व्यक्ति थे? आठ व्यक्ति थे, और उसमें 35 वर्ष और 45 वर्ष के दो सदस्यों के स्थान पर दो स्त्री ले ली गई। मतलब जो 35 वर्ष के थे और 45 वर्ष के थे, ये दो सदस्य निकल गए और उनके स्थान पर दो स्त्रियाँ आ गईं, और दो स्त्रियों के आने से ही क्या हो गया? बवाल हो गया। बवाल क्या हो गया? सबकी औसत आयु बढ़ गई। कितनी बढ़ गई? दो वर्ष बढ़ गई। मतलब सब दो दो वर्ष के बढ़ गए। कितने सदस्य बढ़ जाएँगे? आठ लोग, आठों लोग का दो दो वर्ष बढ़ जाएगा। तो आपके माइंड में आना चाहिए सर बढ़ा क्यों? अगर बच्चे जाने वाले जो सदस्य हैं 35 वर्ष और 45 वर्ष के, दोनों को जोड़ेंगे कितना आ जाएगा? 35 और 45 जोड़ देंगे तो चा-, 50 हो जाएगा, 80। अगर ये आने वाले दोनों मिलाकर 80 वर्ष के ही आए होते, कहने का मतलब 35 वर्ष का जो गया है, 35 और 45 वर्ष का गया है, आने वाला भी 35 और 45 वर्ष का होता तो कोई प्रॉब्लम होती ही नहीं। औसत फिर आपका पूर्व ही बना रहता, औसत में वृद्धि नहीं होती। इसका मतलब आने वाले जो लोग हैं वो ज्यादा उम्र के होंगे। ज्यादा उम्र का मतलब क्या, 35 और 45 से ज्यादा होंगे, तो कितना ज्यादा होंगे? जो दो दो वर्ष वृद्धि हुई ना वो सबको दे दिया, वो सबसे लेगा। कैसे कहने का मतलब क्या आप समझ पाए होंगे? जो पैसा एक्स्ट्रा ले आया जाता है ना, सब में बराबर बराबर बांटा जाता है। जैसे ये आयु सबकी बढ़ गई, क्यों बढ़ी? क्योंकि आने वाले ज्यादा थे, ज्यादा एज के थे, जितना एवरेज से ज्यादा होंगे वो सब में बांट दिया जाता है। अब ये सबसे लेगा, मतलब आठ लोगों में दो दो वर्ष बढ़ेगा तो दो आठ दूनी आठ गुणे दो कर देंगे। तो यही चीज़ है कंसेप्ट बच्चों। इसका मतलब 35 प्लस कितना 45, और आने वाले इससे भी ज़्यादा हैं, कितना ज़्यादा हैं, आठ लोग हैं, दो दो वर्ष की वृद्धि हो रही है तो दो सोलह से ज़्यादा हो जाएँगे, सोलह वर्ष से हो जाएँगे, और ये हो जाएगा चालीस अस्सी, अस्सी दस नब्बे, छियानवे हो जाएगा प्यारे बच्चों। कितना हो जाएगा? छियानवे। जोड़ लीजिए एक बार, ठीक है, छियानवे हो गया। मतलब ये जो आने वाले लोग थे, दो स्त्री जो आने वाले थे, उनका योग, उनका, उनका योग क्या है, दोनों को मिलाकर कितना हुआ, छियानवे, और जाने वाले अस्सी हो रहे थे, इसीलिए बढ़ गया था। अब हमें औसत निकालना, योग दो लोगों का है, दो लोग हैं, कौन कौन, स्त्रियाँ दो ही आई हैं, दो सदस्य आए हैं, तो दो से भाग लगा देंगे, हमारा औसत आ गया, क्योंकि योग छियानवे दोनों को मिलाकर अड़तालीस हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बात समझ में आई? ठीक।
बात करते हैं पंद्रह नंबर, क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कह रहा है, तीन संख्याओं का औसत सत्ताईस से पहली संख्या, पहली संख्या, ठीक है, दूसरी, सॉरी, दूसरी संख्या पहली संख्या की तीन गुनी है और तीसरी संख्या पांचवी संख्या, पहली संख्या की पांच गुनी है, तो पहली संख्या। काफी बेहतरीन क्वेश्चन है बच्चों, समझ गए तो यूं क्वेश्चन आसान सा लग जाएगा। देखिए इसको हम बताते हैं, अगर इसको सीख गए तो ये आप रेशियो अगर पढ़े हैं ना बच्चों, जो रेशियो का चैप्टर पढ़े हैं जाकर अगर पढ़ लीजिएगा, नहीं अगर पढ़े हैं तो चैनल पे पढ़ा है वो सीख जाएंगे बिल्कुल। हाँ बच्चों तीन संख्या है तो योग निकाल लीजिए। मान लीजिए पहली संख्या ए थी, दूसरी संख्या बी थी और तीसरी संख्या सी थी। योग, योग का मतलब तीन संख्या, संख्या गुणे औसत, बार बार बताते आ रहे हैं। तीन संख्या है, तीन से गुणा कर देंगे औसत में, तो सत्ताईस है, सत्ताईस त्रिक इक्यासी हो जाएगा। तो तीन को जब जोड़ा गया प्यारे बच्चों तो योग इक्यासी हो गया। बट यहाँ कुछ और बताया है, अभी संख्या तो पता करो, पहली संख्या, दूसरी संख्या और तीसरी संख्या, यहाँ तीन संख्या का औसत। अब हम लोग अनुपात निकालेंगे। क्या कह रहा है, कह रहा है दूसरी संख्या पहली संख्या की तीन गुनी है, दूसरी संख्या पहली संख्या की तीन गुनी है, जिसके साथ की लग रहा है बच्चों उसको एक दे दो और ये तीन गुनी है तो तीन से गुणा कर दो। अभी यहां तक पहुंच गए। आगे के स्टेप में क्या कह रहा है, ठीक है, तीसरी संख्या, तीसरी संख्या, तीसरी, ये तीसरी संख्या है, तीसरी संख्या पहली संख्या की पांच गुनी है, पहली संख्या की पांच गुनी है। अगर ये एक है बच्चों तो ये पांच गुनी है, पांच गुनी मतलब पांच से गुणा, तो यहां पांच इसको ले लेंगे, ठीक है। अब देखिए पहली संख्या, एक बार इसको ऐसा करिएगा, ऐसे रहने दीजिए, इनको ऐसे रहने दीजिए, ए और यहां बच्चों ले लेते हैं सी। पहली संख्या, ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि पहली संख्या, सॉरी तीसरी संख्या पहली संख्या की पांच गुनी, तीसरी संख्या अगर पहली संख्या की तो एक दीजिए, पांच गुनी मतलब पांच से गुणा कर दीजिए। अब देखिए यहां भी ए एक है और यहां भी एक है, तो अब यहां सी को ऐसा लिख देंगे, सी का मान पांच है। संख्या पता चल गई बच्चों, योग दिया है, ए बराबर क्या हो जाएगा बच्चों वन यक्स, बी बराबर वन यक्स का मतलब यक्स बच्चों, और यहाँ हो जाएगा तीन यक्स और सी बराबर हो जाएगा पाँच यक्स। अब यहाँ मान रख दीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा। चलिए इसको रख के यहाँ से साइड में यह इधर, इधर निकाल लेते हैं, तो क्या हो जाएगा बच्चों यक्स प्लस ए का मान यक्स है, बी का मान कितना है बच्चों तीन यक्स है और सी का मान पाँच यक्स है, बराबर इक्यासी। तो जोड़िए पाँच तीन आठ एक नौ यक्स, नौ यक्स बराबर बच्चों इक्यासी, यक्स बराबर लेंगे प्यारे बच्चों इक्यासी बटे में नौ, तो यक्स का मान आ जाएगा नौ नौ इक्यासी। आ गया प्यारे बच्चों नौ नौ इक्यासी, यक्स का मान नौ आ गया। अब जो पूछा आप निकाल लेंगे, क्या पूछा है, कह रहा है तो पहली संख्या, अब पहली संख्या क्या ए है बच्चों, और ए का मान, ए का मान मतलब एक्स का मान, एक्स का मान नौ आया तो ये नौ हो जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा बच्चों नौ। अगर बड़ी संख्या पूछा तो नौ गुणे पाँच, पाँच गुणे नौ, सिंपल से पैंतालीस हो जाता। चलिए बात करते हैं सिक्सटीन नंबर बच्चों, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन नंबर 16, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट लग सकता है बच्चों, बड़ा है, थोड़ा समझ लेते हैं, बहुत आसानी से कर पाएंगे। रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार और गुरुवार का औसत 80 है, तो कितने दिन का दिया बच्चों? 5 दिन का। संडे, मंडे, ठीक है, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, इतने का दिया, 5 दिन है और 80 दिया है तो 80 गुणा कर देंगे, औसत 80 दिया है, इतना फारेनहाइट दिया बच्चों, तो फारेनहाइट दिया तो क्या हो जाएगा, आठ पाँच चालीस, चालीस, चार सौ फारेनहाइट, ठीक है, ये हो गया। अब आगे क्या कह रहा है बच्चों, आगे कह रहा है सोमवार, मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार, शनिवार, रस-, अ, ठीक है, शनिवार तक दिया है, मतलब कहाँ से लेकर बच्चों, सोमवार से लेकर मंडे से, तो मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे और थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, ठीक है, सैटरडे तक दिया है बच्चों, तो कितना दे, कितने दिन हो गए देखिए, 3 और 3 6 दिन, 6 गुणे क्या हो जाएगा बच्चों, औसत कितना दिया 81, और 81 से गुणा करेंगे तो 6 कम बच्चों 6 हो जाएगा, छः अट्ठे अड़तालीस, इतना फारेनहाइट हो जाएगा। बात समझ में आ रही प्यारे बच्चों? बिल्कुल। आगे बात करते हैं। यदि कह रहा है रविवार का तापमान छ-, 76 फारेनहाइट हो और शनिवार का तापमान शुक्रवार के तापमान, मतलब संडे का यहाँ तापमान दिया है और संडे का दिया है बच्चों, ठीक है, संडे का दिया है आपका 76 फारेनहाइट, 76 फारेनहाइट, ये क्वेश्चन अच्छा है। और फिर आपका दिया है कि शनिवार का तापमान शुक्रवार के तापमान से कितना अधिक है, इसका मतलब किसका अधिक है बच्चों, कहेंगे सर शनिवार का तापमान शुक्रवार के तापमान से 4 डिग्री सेल्सियस अधिक है, इसका मतलब शनिवार का तापमान ज़्यादा है शुक्रवार से, तो हम यहाँ बच्चों लिखेंगे सैटरडे माइनस क्या हो जाएगा फ्राइडे, कितना ज़्यादा है तो कह रहा है 4 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा, सॉरी डिग्री सेल्सियस नहीं फारेनहाइट। चलिए अब इसको सॉल्व करना है, हमारे लिए चैलेंजिंग थोड़ा है, हमें एक निकालना क्या बच्चों, इसमें निकालना है शनिवार, एस सैटरडे। देखिए अब इस क्वेश्चन को करेंगे कैसे, देखिए अगर इन दोनों को माइनस कर दो बच्चों, इन दोनों को माइनस कर दो, माइनस करने पर क्या होगा, मंडे से मंडे कैंसिल, अब बड़ा कौन है, 486 है और 486 में 400 माइनस करेंगे, ट्यूसडे से ट्यूसडे कैंसिल हो जाएगा, वेडनेसडे वेडनेसडे, थर्सडे से थर्सडे कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या बचा बच्चों यहाँ, तो अभी ये दोनों बचे हैं, अब ये दोनों बचे हैं, ठीक है। अब यहाँ मान रख देंगे संडे के, देखिए ये हो जाएगा बच्चों ऐसा, हम इधर से माइनस कर रहे हैं तो हो जाएगा बच्चों फ्राइडे plus Saturday minus Sunday. क्यों प्यारे बच्चों, चूंकि इधर से माइनस इधर कर रहे हैं तो इन दोनों में माइनस बचा कौन है, तो कहेंगे सर संडे बचा, तो इसलिए माइनस संडे हो गया। और बराबर में क्या हो जाएगा बच्चों, चार सौ छियासी में चार सौ माइनस करेंगे तो छियासी फारेनहाइट, छियासी फारेनहाइट। अब आपके लिए क्या है, आ, संडे तो बचा हुआ है, संडे तो यहाँ दिया हुआ है, दिया कि नहीं संडे, तो यहाँ संडे का मान रख दीजिए, तो हो जाएगा फ्राइडे बच्चों और प्लस सैटरडे बराबर में क्या है छियासी, और माइनस में हो जाए-, हो जाएगा बच्चों, ये माइनस है इधर आ जाएगा तो प्लस, फिर रख दीजिए पहले छिहत्तर यहाँ रख दीजिए। संडे का मान रख रहे हैं बच्चों, संडे का मान रखने छिहत्तर और ये माइनस में है छिहत्तर बराबर छियासी, इसको इधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, इधर मैं लिख रहा हूँ बच्चों ध्यान देना, थोड़ा सा क्वेश्चन लॉन्ग ही लगेगा, ये ऐसा लगेगा, ये इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है इसमें। और ये हो जाएगा बच्चों छियासी माइनस बच्चों छिहत्तर हो जाएगा बच्चों, लेकिन माइनस है बच्चों यहाँ आ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। इसको जोड़ लीजिए, छः छः बारह, आठ सात पंद्रह, पंद्रह एक, आ, पंद्रह एक सोलह, एक सौ बासठ डिग्री हो गया ये फ्राइडे प्लस सैटरडे, और यहाँ फ्राइडे प्लस सैटरडे दिया हुआ है। अगर प्यारे बच्चों हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए, अगर हमें चाहिए सैटरडे तो इन दोनों को जोड़िए बच्चों और दो से भाग लगा दीजिए, आंसर आ जाएगा, ठीक है। कहेंगे सर ऐसा कैसे, तो यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ बच्चों, देखिएगा। अब इसको सैटरडे को पहले लिख लीजिए, माइनस क्या है फ्राइडे, बराबर में क्या है, यहाँ प्लस कर दीजिए पहले, तो एक सौ बासठ दिया है, और सैटरडे और माइनस में फ्राइडे क्या दिया है बच्चों, फोर डी फारेनहाइट दिया है, तो फोर ही रखो। देखिए ये यहाँ दिया था और ये यहाँ हम लोग निकालें। अगर हमें बच्चों इसका मान चाहिए तो इन दोनों को जोड़ो, दो से भाग लगाओ, तो एक सौ बासठ प्लस चार बटे दो, तो हो जाएगा बच्चों एक सौ बासठ में जोड़ देंगे तो एक सौ छियासठ बटे दो, काट देंगे तो दो और सोलह और दो तीन छः, तो तिहत्तर तिरासी हो जाएगा आपका फारेनहाइट, ठीक है, एट्टी थ्री, ऑप्शन थर्ड। तो उम्मीद है आप समझ पाए होंगे बच्चों। अगर फ्राइडे निकालना होता तो क्या करते हैं, इन दोनों को घटाते फिर दो से भाग लगा देते। अगर ये बड़ी वाली संख्या है, चूंकि ये देखिए बड़ी में से फ्राइडे घटा है, तो बड़ी संख्या में अगर इन दोनों को निकालना है तो बड़ी संख्या को निकालने के लिए जोड़ो और दो से भाग लगाओ। अंतर करना है, अंतर मतलब छोटी संख्या निकालनी है तो छोटी संख्या निकालेंगे, दोनों को घटा दो और दो से भाग लगा दो। तो भाई समझ पाए होंगे बच्चों। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
चलिए बच्चों हम लोग देखें अगला क्वेश्चन एटीन, ठीक है। एटीन में देखिए क्या है, तो एटीन में कह रहा है पांच, पांच लड़कों की आयु दिया है बच्चों, इसका औसत निकालना, तेरह दिया है, पंद्रह दिया है और ग्यारह दिया है प्यारे बच्चों, और नौ दिया है और आठ दिया है। सबको जोड़ लीजिए, पाँच तीन आठ है, पाँच तीन आठ एक नौ, नौ नौ अठारह, अठारह में आठ जोड़ दीजिए बच्चों, अठारह में आठ जोड़ेंगे तो छब्बीस हो जाएगा, अठारह में आठ सही है छब्बीस, और दो एक तीन, तीन दो पाँच, बटे में क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पाँच तो लगाना पड़ेगा क्योंकि जितनी संख्या है उतने से भाग, पाँच संख्या है तो पाँच से भाग ले, यहाँ भी पाँच आ जाएगा तो ग्यारह पच्चीस पचपन और यहाँ एक बटे, इतना इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा बच्चों, बी। हाँ, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखते हैं। चलिए नाइनटीन को फास्ट करेंगे बच्चों, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं करना, हम लोग बहुत सारा चीज़ सीख चुके हैं। ग्यारह लगातार ग्यारह विषम संख्याओं का औसत क्या होगा बच्चों, ग्यारह ही हो जाएगा, बट इसको बेसिक से करने का तरीका पहले बच्चों एक लिखेंगे, फिर क्या लिखेंगे बच्चों, ठीक है, फिर क्या लिखेंगे बच्चों, तीन लिखेंगे, पाँच लिखेंगे, सात लिखेंगे, नौ लिखेंगे, ठीक है, और ग्यारह लिखेंगे, ऐसे बहुत सारी संख्या लिखनी पड़ेगी। बट हमें बच्चों कहाँ तक चाहिए, हमें ग्यारह विषम चाहिए तो ग्यारह का दुगना कर दीजिए, ग्यारह का दुगना क्या हो जाएगा बच्चों, बाईस, और हम लोग तेईस तक ले लेंगे तो आसानी से इसका आ जाएगा। बट तेईस ना लेकर हम उसके पहले ही वाली संख्या लेंगे इक्कीस तक, इक्कीस तक लेने से हमारी संख्या पूरी पता चल जाती है। अगर लिखना है तो लिख डालो तेरह, पंद्रह, सत्रह, ठीक है, उन्नीस और इक्कीस। अब देखिए ग्यारह संख्या हो रही है, तीन तीन छः, तीन त्रिका नौ, दो ग्यारह हो रहा है ना। तो अब समझिए पहली संख्या बच्चों प्लस अंतिम संख्या, तो एक प्लस बच्चों हो जाएगा इक्कीस बटे में दो, तो हो जाएगा बच्चों बाईस बटे में दो। क्यों ऐसा कर रहे हैं प्यारे बच्चों, क्योंकि अंतर समान है, दो का अंतर, दो का अंतर सब में दो दो बढ़ाया है, तो ग्यारह आ जाएगा। अब पहले मैं क्यों बता दिया था, क्योंकि बच्चों औसत एक फार्मूला होता है, अगर विषम संख्या का औसत निकालना है, विषम संख्या का औसत निकालना, जितनी संख्या विषम हो उतना ही उसका आंसर हो जाता है। यन विषम संख्याओं का औसत क्या होता है, यहां लिख दीजिए प्रथम यन विषम संख्या का औसत। अगर मैं ये आपको फार्मूले में नहीं बांधना चाहता बच्चों, क्योंकि फार्मूले भूल जाते हैं, देखिए यह नहीं होता है, अगर जितना कहेगा उतना ही हो जाएगा। पांच विषम संख्या का औसत, प्रथम पांच विषम संख्या का पांच, प्रथम सौ विषम संख्या का औसत सौ, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर नहीं आ रहा तो छोटे संख्या पूछेगा, आप ऐसे बेसिक से कर लेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन सॉरी नाइनटीन हो चुका है, ट्वेंटी देखते हैं। ट्वेंटी फास्ट देखेंगे बच्चों, दो प्लस पाँच प्लस आठ प्लस ग्यारह प्लस चौदह प्लस सत्रह प्लस बीस, बटे में जितनी संख्या है तीन तीन छः एक सात, सात से भाग लगा देंगे बच्चों, तीन तीन छः एक सात जोड़ दीजिए बच्चों, पाँच दो सात, सात में आठ जोड़ेंगे तो पंद्रह, पंद्रह एक सोलह, सोलह में चार जोड़ेंगे बीस, बीस सात सत्ताईस, सत्ताईस में जीरो जोड़ेंगे तो सत्ताईस, हासिल दो। तो बच्चों यहाँ से देखिए दो एक तीन, दो पाँच दो सात बटे बच्चों सात, यहाँ आ जाएगा बच्चों ग्यारह। चलिए अगली बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर बच्चों हो गया ये बीस नंबर। अब बात करते हैं बच्चों इक्कीस नंबर। चलिए इक्कीस नंबर में क्या कह रहा है, एक से दस तक की प्राकृतिक संख्याओं का औसत। बहुत आसान है बच्चों, अगर एक से दस तक की बात कर रहा है तो एक हो जाएगा, दो हो जाएगा, तीन हो जाएगा, तो आप क्या संख्या, कितनी संख्या लेना चाहता है, दस संख्या। तो पहली संख्या कितनी है एक, अंतिम संख्या कितनी है दस। क्यों बच्चों? क्योंकि अंतर समान होगा, एक के बाद दो आएगा, दो के बाद तीन आएगा, तीन के बाद चार आएगा, और अंतर सब में समान क्यों है? क्योंकि एक एक तो समय बढ़ा रहा है ना, एक के में अगर एक जोड़ दिया दो बन गया, दो में एक जोड़ दिया तीन बन गया, तीन में एक जोड़ दिया चार बन गया, सब में तो एक एक जोड़ रहा है, इसका अंतर समान है। तो प्रथम संख्या प्लस अंतिम संख्या बटे दो, तो आ जाएगा बच्चों ग्यारह बटे दो, तो पाँच दशमलव पाँच। चलिए अगला क्वेश्चन बात करते हैं, इक्कीस हो चुका है, बाईस नंबर। चलिए बाईस नंबर भी देख लेते हैं प्यारे बच्चों। बाईस नंबर ठीक इधर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? ओके दिख रहा है। बाईस नंबर देखिए, दो प्लस कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, तीन प्लस पाँच प्लस जीरो प्लस पंद्रह। कितनी संख्या है? तीन दो पाँच, पाँच से भाग लगे, पाँच तीन आठ, आठ दो दस, दस में पंद्रह जोड़ेंगे तो बच्चों दस में पंद्रह जोड़ेंगे तो पच्चीस बटे पाँच, तो क्या आ जाएगा बच्चों पाँच, पाँच पचम पच्चीस, औसत क्या हो गया बच्चों पाँच, बाईस हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन तेईस नंबर देख लेते हैं। फास्ट कर रहे हैं बच्चों इसलिए कि जल्दी से कंप्लीट हो जाए, ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है, फिर हम लोग बात करेंगे अगले चैप्टर में। ट्वेंटी थ्री में क्या कह रहा है बच्चों, एक सौ बीस, यदि एक सौ बीस रुपये प्रति कुर्सी की दर से बीस कुर्सियां तो एक सौ तीस रुपये प्रति कुर्सी की दर से पंद्रह, एक सौ पचास की दर से इतना, तो कुल कुर्सी का औसत कितना? सिंपल सा बच्चों है, एक सौ बीस कुर्सी, एक कुर्सी का दाम एक सौ बीस, कितनी कुर्सी ले रहा है बीस कुर्सी, गुणा कर देंगे। फिर एक सौ तीस कुर्सी, एक सौ तीस रुपये प्रति कुर्सी पंद्रह कुर्सी ले रहा है, टोटल एक सौ पचास रुपये प्रति कुर्सी कितना कुर्सी ले रहा है पच्चीस कुर्सी। कुल कुर्सी कितनी हो जाएगी प्यारे बच्चों, बीस कुर्सी यहाँ खरीदा, पंद्रह कुर्सी यहाँ खरीदा और पच्चीस कुर्सी यहाँ खरीदा, सभी को जोड़ लीजिए, इसका गुणा करिए तो क्या हो जाएगा, बारह दूना चौबीस सौ बच्चों, पंद्रह का गुणा तेरह में कर लेंगे तो तेरह पच्चीस पैंसठ की पाँच हासिल छः हो जाएगा बच्चों, तेरह कम तेरह, तेरह छः उन्नीस और एक जीरो, और पच्चीस का गुणा कर लेंगे तो पंद्रह का पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस की पाँच, <clears throat> पच्चीस एक कम पच्चीस, ऐसा भी कर सकते हैं, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर की पाँच हासिल सात, पंद्रह दूना तीस, तीस सात सैंतीस और यहाँ जीरो, बटे में क्या बच्चों इसको जोड़ लेंगे तो पाँच इसको देंगे तीस हो जाएगा, तीस दस चालीस और <clears throat> चालीस बीस साठ, ठीक है, चालीस बीस साठ, इसको दे देंगे तो हो जाएगा पाँच बीस हो जाएगा, बीस दस तीस, तीस तीस, एक मिनट, तीस बीस हो जाए, तीस हो जाएगा, तीस दस चालीस, चालीस बीस साठ, ठीक है। जोड़ लीजिए सबको तो हो जाएगा बच्चों इसका जीरो, इसका जीरो, इसका जीरो, जीरो, इसका पाँच जीरो, इसका पाँच हो जाएगा, इसका पाँच दस, कैरी वन, इसका तीसरा, इसका तीसरा, तो नौ पाँच चौदह, नौ चार तेरह, तेरह में तीसरे तेरह में सात जोड़ देंगे बच्चों बीस हो जाएगा, बीस में दो जोड़ देंगे बच्चों, क्या आ, कितना हुआ था बच्चों इसका, पाँच पाँच दस हुआ था, हाँ एक ही जोड़ेंगे बच्चों, एक कैरी था, तो हो जाएगा तेरह सात बीस एक इक्कीस, हासिल दो, दो एक तीन, और तीन में तीन जोड़ेंगे तो छः, छः दो आठ, बटे में बच्चों यहाँ साठ, जीरो से जीरो काट देंगे, छत्तीस अठारह, छः चौक चौबीस ज़्यादा हो जाएगा, छत्तीस अठारह ही कर लीजिए, तो कितना बचा बच्चों तीन बचा, और छः पाँच तीस, तो एक सौ पैंतीस आना चाहिए, एक सौ पैंतीस सही, ठीक है। चलिए थोड़ा जल्दी में हो जाता गलती, एक सौ पैंतीस बच्चों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस, चौबीस में क्या कह रहा है, पाँच के प्रथम पांच गुणजों का योग। सिंपल सी बात है, प्रथम संख्या पाँच हो जाएगी, अगर पांच गुणज की बात कर रहा है, पांच में गुणा कर दीजिए तो पांच पचपन लास्ट संख्या पच्चीस हो जाएगी, तो पांच प्लस बटे में दो, तो तीस बटे दो हो जाएगा प्यारे बच्चों। कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, आ जाएगा पंद्रह, तो इसका राइट आंसर है पंद्रह। ये जल्दी क्यों कर ले रहा हूँ बच्चों, पाँच के गुणज कह रहा है ना, प्रथम पाँच हो जाएगा। अब देखिए करना चाहिए तो पांच बार पहाड़ा पढ़ लीजिए, पाँच दूना दस, पंद्रह बीस, पाँच पच्चीस, ये तो होगा प्रथम संख्या और अंतिम संख्या, क्यों, क्योंकि अंतर समान है, पाँच पाँच का अंतर है, तो यही क्वेश्चन लग जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें तो पच्चीस नंबर, देखिए पच्चीस नंबर में क्या करना है, हमें कह रहा है औसत पंद्रह है, तो ये औसत मतलब योग निकाल लीजिए, तो यक्स प्लस तीन यक्स प्लस बच्चों अगली संख्या जोड़ देंगे x plus six, x plus nine, इधर इसको मिटा देते हैं, एक्स प्लस नाइन बच्चों, एक्स प्लस कितना हो जाएगा ट्वेल्व, एक्स प्लस हो जाएगा फिफ्टीन, अब बराबर पे है बच्चों पंद्रह गुणे कितनी संख्या हो गई बच्चों, एक्स प्लस तीन एक संख्या, एक्स प्लस सिक्स दो संख्या, एक्स प्लस नाइन तीन संख्या, एक्स प्लस फोर पाँच संख्या, तो पाँच से गुणा कर देंगे तो पंद्रह पचपन हो जाएगा बच्चों पचहत्तर, यक्स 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 चार बार आया, पाँच बार आया तो पाँच यक्स हो जाएगा, और तीन तीन छः तीन त्रिक नौ, तो तीन तीन छः हो जाएगा, तीन तीन छः नौ हो जाएगा, नौ नौ में अठारह हो जाएगा, अठारह में से अब बारह अठारह में बारह जोड़ दीजिए, अठारह में बारह जोड़ देंगे बच्चों कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा, और तीस में पंद्रह जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, तीस में पंद्रह जोड़ेंगे तो पैंतालीस हो जाएगा बराबर, तो पाँच एक्स बराबर बच्चों हो जाएगा पचहत्तर माइनस पैंतालीस, तो घटा दीजिए यहाँ जीरो हो जाएगा और यहाँ तीन आ जाएगा और यहाँ पाँच एक्स बराबर, एक्स बराबर लेंगे प्यारे बच्चों तीस बटे पाँच, एक्स का मान आ जाएगा छः, पता चल गया छः। ये क्या मान निकालने के लिए कह रहा है? प्रथम तीन संख्याओं का औसत। प्रथम तीन संख्या कौन कौन सी है? पहली संख्या x प्लस तीन है तो बच्चों x का मान छः, छः प्लस तीन। दूसरी संख्या क्या है बच्चों? X प्लस सिक्स है तो यक्स सिक्स प्लस सिक्स। तीसरी संख्या क्या है बच्चों? X प्लस नाइन है तो x का मान छः रखेंगे प्लस नाइन कर लेंगे तो ये हो जाएगा नौ बच्चों, नौ छः दूनी छः छः बारह और नौ छः पंद्रह। अब इनका यो औसत निकालना है तो जोड़ लीजिए, नौ बारह पंद्रह को जोड़ लीजिए, तीन से भाग लगा दीजिए तो नौ दो ग्यारह, ग्यारह में से पाँच जोड़ेंगे तो ग्यारह पाँच सोलह हो जाएगा प्यारे बच्चों, दो एक तीन हो जाएगा, बटे में तीन से भाग लगा देंगे तो तीन एक कम तीन, तीन उन्नीस छः, बारह इसका औसत आ जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों? बारह, ऑप्शन फर्स्ट। तो उम्मीद है आप समझ पाएंगे। और ये थी क्लास आपकी कंप्लीट हो चुका है और हम लोग अगले कुछ वीडियो में देखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे चैप्टर 11 और बहुत अच्छे से आपको 11 भी समझ आएगा, उम्मीद करता हूँ ऐसा। और वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इतना तो मैं आपसे उम्मीद कर रहा हूँ बच्चों। चलिए।